मध्य भारत की प्राचीन विंध्यांचल परवर्श रंखिलाओं में बसा है पश्वी मत्रप्रदेश का किवनी वन्य जीब अभ्यारन। आज भी यह भ्यारन अपने अंदर कई रहस्यों को समेटे हुए है। अभ्यारन की विहंगम वादियों में बहती बाल गंगा नदी जंगल की सुन्दर्ता को अतुल्निय स्वलूक तो प्रदान करती ही है। साथ ही जंगल में रहने वाले जीवों की प्यास भी बुझाती नदी की किनालों पर बने प्राचीन मंदिर अभ्यारन के एतिहासिक महत्य को भी दर्शाते हैं। वन विवाग के अथक प्रयासों से अभ्यारन से हुए गाउं की विस्थापन के बाद एक बार फिर यहां के वन प्राणियों को फलने फूलने का मौका प्रदान किया है। अभ्यारन के शुष्क पर्ण पाती रक्षों से अशादित होने के बाद भी विंध्यांचल पर्वत की वादियां यहां की जैव विवित्ता को असाधारन सुन्दरता प्रदान की हुए है। पक्षी प्रेमियों के लिए खिवनी वन जीव अभ्यारन किसी स्वर्ग से कम यहां पाई जाने वाले पक्षियों की 125 से भी अधित प्रजातियां पक्षी प्रेमियों के आकर्शन का केंदर हैं। अभ्यारन में बहुत आयात में पाई जाने वाले मध्य प्रदेश की राज पक्षी दूद राज की अठखेलियां मन को प्रफुर्लता प्रदान करने व बीते कुछ वर्षों में बाग की उपस्तिती ने खिवनी वन्य जीव अभ्यारन की आहार शंक्रा को भी संपूर्णता प्रदान की है अभ्यारन में बाग की स्थाई उपस्तिती यह दर्शाती है कि खिवनी वन्य जीव अभ्यारन ने बागों को यह बसने के लिए अनकूल म प्रदान किया है। खेवनी वन्य जीब अभ्यारन अपने सुंदर एवं अधुद जीवों के साथ वन्य जीब प्रेमियों को अतुलनी अनभव प्रदान करने के लिए स्वागत में तत पर खड़ा है। खेवनी जीब प्रेमियों के लिए स्वागत में तत पर खड़ा है। खेवनी जीब प्रेमियों के लिए स्वागत में तत पर खड़ा है।